आईए अब exercise 14.3 का question number 7 solve करते हैं पहले इस question को समझ लेते हैं इस question में हमें नीचे दियेगे data का माध्य भार निकालना है यानि median weight निकालना है जबकि इस table के first row में भार kg में दी वी है यानि weight kg में दी वी है जो कि class interval के form में है जिसका class size h is equal to 45 minus 40 is equal to 5 है और second row में विद्यार्थियों की संख्या दी वी है यानि की fi दी वी है टोटल विद्यार्थियों की संख्या 30 दी वी है यानि summation of fi is equal to these is equal to n हमें इस question में median निकालना है आई इस question का solution करते हैं इस question का solution करने के लिए हमें एक table draw करना पड़ेगा उस table में 3 column होगे विद्यार्थियों की संख्या यानि fi होगी ये भी question में given है और third column संख्या बारंबारता होगा जिसकी value हम calculate करेंगे तो आईए एक table draw करते हैं आईए सबसे पहले इस table को समझते हैं इस table में 3 column है फर्स्ट column weight in kg है जो की question में given है second column number of students है यानि कि fi और third column हमने संख्या बारंबारता निकाला है एक बार तीसरे column पर ध्यान देते हैं तीसरे column में फर्स्ट interval की संख्या बारंबारता वही होगी जो फर्स्ट interval की frequency है यानि संख्या बारंबारता दो होगी दूसरे interval की संख्या बारंबारता पहले interval की fi प्लस सकेंड इंटर्वल के फाई, यानि 5 इसकल 2, 3 प्लस 2, इसी तरह 13 आएगा, 8 प्लस 3 प्लस 2, 19, 8 प्लस 6 प्लस 3 प्लस 2, 25 आएगा, 6 प्लस 6 प्लस 8 प्लस 3 प्लस 2, 28 आएगा, 3 प्लस 6 प्लस 8 प्लस 3 प्लस 2, और 30 आएगा, 2 प्लस 3 प्लस 6 प्लस 6 प्लस 8 प्लस 3 प्लस 2, अब हम जानते हैं कि median निकालने के लिए फॉर्मूला होता है median is equal to L plus n by 2 minus cf upon f into h यहाँ n is equal to 30 है so n by 2 is equal to 30 upon 2 is equal to 50 अब हम यह चेक करना है कि n by 2 की जो value 50 नहीं निकाली है यह value संचई बारवारता वाले column में किस value के सबसे पास का term है तो हम देख सकते हैं ये 15, 13 के सबसे पास का term है तो इस संचई बारवारता के corresponding class interval को हम median class कहते हैं और इसी संचई बारवारता के corresponding frequency को हम f के value कहते हैं हमारी median class से जस्ट पहले वाले class interval की संचई बारंबारता cf की value कहलाती है यानि हम देख सकते हैं कि हमारी median class से जस्ट पहले वाला class interval है 45 to 50 और इसकी संचई बारंबारता है 5 तो यह cf की value होगी h की value निकालने के लिए हम जानते हैं h की value 45 minus 40 is equal to 5 है आई यह इन सारी values को note कर लें median class is equal to 50 to 55 so l is equal to 50 l median class की lower limit होती है f is equal to 8 cf is equal to 5 और h is equal to 5 now median is equal to 50 plus 15 minus 5 upon a into 5 is equal to 15 plus 50 upon a is equal to 50 plus 6.25 is equal to 56.25 hence required median is 56.25